दोस्तों, आज बहुत ही प्यारा टॉपिक हम लेकर के आए हैं, भाग्य और कर्म। क्या है भाग्य और क्या है कर्म? आज भी बहुत लोग, 80% 90% लोग हमारे देश के इसी में उलझे हुए हैं कि भाग्य बड़ा है या कर्म बड़ा है। अगर कर्म बड़ा है तो इतने लोग सड़क बनाते हैं, इतने लोग घर बनाते हैं, दिन रात मेहनत करते हैं, वो अच्छे भवन में क्यों नहीं रहते? और अगर भाग्य बड़ा है तो ये भाग्य बड़ा कैसे होता है, भाग्य प्रबल कैसे होता है? एक गरीब आदमी की किस्मत में सुख क्यों नहीं है? और बड़े-बड़े लोग जो ऊंचाइयों वाली लाइफ को जीते हैं, वो अचानक ऐसा क्या होता है कि औंधे मुंह उनका व्यापार गिर जाता है और उनका सारा जो व्यवसाय है, साम्राज्य है, वो बिल्कुल ढेर हो जाता है, खत्म हो जाता है। दोस्तों, आज इस पर हम चर्चा करने जा रहे हैं, लोगों की कॉल्स भी लेंगे और आपको बताएंगे कि आपको जरा भी भ्रमित होने की आवश्यकता नहीं है। दोस्तों, इसका एक बहुत प्यारा उदाहरण मैं आपको देता हूं। एक समय पर दो बच्चे पैदा होते हैं, एक ही समय पर दो बच्चे पैदा होते हैं, एक राजा के घर में और एक भिक्षक के घर में, किसी भिखारी के घर में या किसी फुटपाथ पर। अब दिल्ली में ही जन्म हुआ दोनों का, 100 मीटर की या 150 मीटर की या समझ लो कि 500 मीटर की दूरी में ही वो बच्चे जन्मे। अब अगर कुंडली बनेगी तो सेम ही बनेगी, या ऐसे कह लो कि एक महल में राजा का राजा का बेटा जन्म लेता है और उसी के महल में नीचे एक छोटी सी कुटिया, छोटे से घर रूम में उसकी, उसका जो नौकर था, उसका जो सेवादार था, उसके भी बच्चे का जन्म होता है। एक क्षण भी इधर से उधर नहीं था, एक समय पर ही दोनों का जन्म हुआ। अगर कुंडली बनेगी तो दोस्तों बिल्कुल सेम बनेगी, जरा भी चेंजेस नहीं होंगे। पर आपको ये पता है कि राजा के घर में जो बच्चा पैदा हुआ और भिक्षक के घर में जो बच्चा या उसके सेवादार के घर में जो बच्चा पैदा हुआ, उन दोनों के अपने पूर्व जन्म के सिंचित कर्मों का लेखा जोखा था। दोस्तों, हम हर पल जो कर्म करते हैं उससे एक फल तैयार होता है, उस फल से पुण्य बनते हैं और यही पुण्य प्रारब्ध के रूप में हमें जन्म दिलाते हैं। हम राजा के घर में पैदा होंगे या उसके ड्राइवर के घर में पैदा होंगे, ये रोल हमारे कर्म डिसाइड, ये रोल हमारे कर्म डिसाइड करते हैं।
हमारे कर्मों से ही हमें जन्म मिलता है, हमारे कर्मों से ही सुख मिलता है, हमारे कर्मों से ही हमें दुख मिलते हैं। हमारे कर्मों का ही लेखा जोखा है कि राजा के घर में पैदा होने के बाद भी सत्रह साल के बाद कैंसर की बीमारी होने से मृत्यु हो जाती है। और यही कर्म भी कर्म भी डिसाइड करते हैं कि फुटपाथ पे जो बच्चा पैदा हुआ, धीरे धीरे उसने रिक्शा चलाया, स्कूट, फिर उसने ऑटो चलाया, फिर अपनी टैक्सी की कंपनी बनाई और फिर करते ही देखते देखते उसके रेस्टोरेंट, ढाबे, मल्टीपल बिजनेस शुरू हो गए और एक दिन उस राजा से भी ज्यादा उसने पैसा अर्जित कर लिया। जितने भी लोगों का बैकग्राउंड आप मालूम करोगे तो आपको पता चलेगा कि इनके फादर ने या उनके फादर ने कहीं ना कहीं बिल्कुल जीरो से, फुटपाथ से अपनी जर्नी को आरंभ किया है। लेकिन उदाहरण जैसे मैं बहुत बार लोगों को पूछता हूं कि धीरूभाई अंबानी जी का के फादर ज्यादा अमीर थे या मुकेश अंबानी जी के फादर ज्यादा अमीर थे, तो जवाब मिलता है मुकेश अंबानी जी के फादर ज्यादा अमीर थे। धीरूभाई अंबानी जी ने पूरे जीवन मेहनत करी और साम्राज्य को स्थापित किया, लेकिन मुकेश अंबानी जी ने उनके घर में जन्म पाकर ही सारे साम्राज्य हासिल कर लिया। दोस्तों, ये अपने अपने कर्मों का फल है। हम हर पल जो कर्म करते हैं वो किसी ना किसी रूप में जुड़ रहा है। आप जो बुरा कर रहे हो, जो अच्छा कर रहे हो, आपने जाने अनजाने किसी को नुकसान पहुंचा दिया, आपने जाने अनजाने जानबूझ करके आपने किसी के पांच सौ रुपए मार लिए, हजार रुपए मार लिए, किसी को पांच हजार रुपए के लिए बहुत तड़पाया। ये जो पांच हजार रुपए हैं ये आपको पांच करोड़ पांच सौ करोड़ रुपए का भुगतान देकर के भी मुक्ति नहीं मिल पाएगी। मैं सिर्फ ये समझाना चाहता हूं, जीवन में जरा से मजे के लिए आप किसी को चोट पहुंचा देते हो, किसी का मजाक उड़ा देते हो, हर पल जो आप कर्म कर रहे हो उसका फल उत्पन्न हो रहा है और यही फल आपको एक दिन आपके प्रारब्धों के रूप में मिलेगा। एक दिन दुनिया आपका तमाशा बनाकर रख देगी। तो आपके अंदर पैसा आए तो ईगो नहीं आनी चाहिए।
सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel साधना गोल्ड को और पाएं वीडियो सबसे पहले। और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें।